तो इस वीडियो में जो हम सीरिया का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा बोलोनिया वर्सेस एसी मिलान के बीच। मैच का वेन्यू होगा बोलोनिया, रात में 12:30 AM पे मैच स्टार्ट होने वाला है। अब दोस्तों जो एसी मिलान क्लब है ये सीरिया ए के टॉप थ्री फोर क्लब्स में आता है। बोलोनिया एक एवरेज मिड टेबल का क्लब है। अगर मैं आपको इस सीजन पॉइंट्स टेबल दिखाऊं तो बोलोनिया ने अब तक अच्छा परफॉर्मेंस किया है। नंबर एट्थ पोजीशन में फिलहाल वो है। आठ में अपने तीन मैचेस जीते हैं, तीन ड्रॉ है, दो लॉसेज है। अटैकिंग वाइज उन्होंने अच्छा किया, आठ में तेरह स्कोर किया है, लेकिन डिफेंसिव वाइज थोड़ा स्ट्रगलिंग परफॉर्मेंस उनका रहा है। आठ में पंद्रह गोल कंसीड कर दिए हैं। एसी मिलान जैसा उनसे एक्सपेक्टेड था वैसे ही परफॉर्मेंस करके दे रहे हैं। अभी नंबर सेकंड पोजीशन में है, आठ में अपने सात मैचेस जीत चुके हैं, एक ड्रॉ है, यानी कि अभी तक एक भी मैच पूरे सीजन में नहीं आ रहे हैं और आठ मैचेस में अट्ठारह गोल स्कोर कर दिए, सिर्फ सात गोल कंसीड किए हैं, यानी कि एसी मिलान अभी पूरी तरह से टाइटल रेस में बना हुआ है। और इसके साथ ही एसी मिलान जो है वन ऑफ द फेवरेट्स भी है इस बार प्री सॉरी सीरिया ए टाइटल जीतने का। फिलहाल के लिए ऑन पेपर देखा जाए तो आप समझ गए होंगे कि एसी मिलान इस मैच में स्लाइट फेवरेट्स होगी। हैवी फेवरेट्स मैं नहीं कह रहा हूँ, उसका बड़ा रीजन मैं आपको बताता हूँ। एसी मिलान के लगभग तीन से चार जो मेन टीम के प्लेयर्स हैं वो इस मैच में अनअवेलेबल है, जिसके वजह से उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मे बी इलेवन वन ना खिला पाए, इस वजह से मैं इनको स्लाइट फेवरेट कह रहा हूँ। लेकिन यहाँ पे बोलोनिया पूरी तरह से इनको अपने घर में हराने में केपेबल है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग स्मॉल लीग में तो हम फेवरेट्स करके एसी मिलान को ही चलने वाले हैं। फिलहाल के लिए आपको मैं दोनों टीम्स की रिसेंट फॉर्म दिखाता हूँ। मिलान के लास्ट तीन मैचेस आप देखेंगे तो दो लगातार उनकी विक्ट्रीज हैं, तीन दो तीन दो की सीरिया में ही, हालांकि पिछला मैच एफसी पोर्टो से चैंपियंस लीग में हारे हैं। ऑल्दो आप देखेंगे जीते दो मैचेस हैं पिछले अपने सीरिया में, लेकिन दोनों ही मैचेस में उन्होंने दो दो गोल कंसीड किए हैं। थोड़ा सा गोल डिफेंडिंग वाइज उन्होंने अच्छा नहीं किया लास्ट टू मैचेस में, उससे पहले ऑल्दो उन्होंने काफ़ी अच्छी डिफेंडिंग की थी। बात करें बोलोनिया की, अप एंड डाउन सी रिसेंट फॉर्म है, फोर टू के मार्जिन से एम्पोली से हार गए। अब इनके अगेंस्ट एक एम्पोली जैसा वीक क्लब चार गोल मार दे रहा है, तो एसी मिलान तो ईजिली इनके अगेंस्ट अच्छे खासे गोल स्कोर कर सकता है। उसके बाद तीन नील से इन्होंने लाजियो जैसे बड़े क्लब को हरा दिया, फिर इन्होंने एक वन वन ड्रॉ खेला उडीनेसी के अगेंस्ट। तो देखा जाए बहुत इनकंसिस्टेंट क्लब है, वीक क्लब से हार रहा है, बड़े क्लब को हरा दे रहा है, फिर एवरेज क्लब से अपने लेवल के क्लब से ड्रॉ खेल रहा है। तो देखा जाए ए जो बोलोनिया इनका कोई भरोसा नहीं है, हो सकता है एक अनएक्सपेक्टेड विक्ट्री आज प्रोड्यूस कर दे, हो सकता है आज बुरे मार्जिन से थ्रैश हो जाए। फिलहाल के लिए मैं आपको एक फैक्ट बताता हूँ, वो ये है कि Milan haven't lost to Bologna in their last eleven matches, यानी कि मिलान पिछले ग्यारह मैचेस में एक भी मैचेस बोलोनिया से नहीं आ रहा, दस उनकी विक्ट्री है, एक मैच ड्रॉ है, यानी कि मिलान जो है बोलोनिया के अगेंस्ट बहुत अच्छा परफॉर्म करता है।
तो अभी तक मैंने आपको जितने फैक्ट वगैरह बताए, ऑन पॉइंट्स टेबल मैंने दिखाया, रिसेंट फॉर्म दिखाई, तो मिलान को ही फेवर कर रही है। स्मॉल लीग में हम मिलान को ही फेवर करके टीम बनाएंगे, लेकिन फिर से कह रहा हूँ बोलोनिया के पूरी तरह से रूल आउट मत करना। ग्रैंड लीग में कुछ कॉम्बिनेशन बोलोनिया और BTTS यानी कि बोथ टीम टू स्कोर वाले कॉम्बिनेशन में ले जाना, बिकॉज यहाँ पे बोलोनिया पूरी तरह से एक अपसेट प्रोड्यूस करने में केपेबल है, इवन एक अच्छी फाइट देने में भी केपेबल है एसी मिलान को। तो फिलहाल के लिए प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल एसएल टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं। पहले हम बात करेंगे एसी मिलान की। तो मैं क्यों आपसे कह रहा था कि एसी मिलान इस मैच में हैवी फेवरेट्स नहीं है, उसका मेन रीजन है ये, इनके चार पांच मेन टीम प्लेयर्स इस मैच में अनअवेलेबल है। Theo Hernandez, Florenzi, Franck Kessie, Mike Maignan, Ante Rebic, Brahim Diaz, ये सभी बाहर हैं। इवन मैनियान हो गए, रेबिच हो गए, ब्राहिम डियाज हो गए, कैसी हो गए, थियो हर्नांडिस हो गए, ये पांच प्लेयर तो आपको याद होगा रेगुलर इनके इलेवन में खेलते हैं। तो देखा जाए इतना बड़ा इनका इंजरी कंसर्न्स चल रहे हैं, इस वजह से बहुत ज़्यादा हैवी फेवरेट्स मिलान नहीं होने वाली। तो इनके इलेवन देखते हैं। टटारा सानू इनके गोलकीपर होने वाले हैं, ऑल्दो इनके सेकंड चॉइस गोलकीपर है, अच्छे से टेस्ट ये होंगे, अपोनेंट काफ़ी ऑन टारगेट लेके इन पर टेस्ट करेगा, तो आप इनको पिक कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए गोलकीपिंग सिलेक्शन पूरा फिफ्टी फिफ्टी रहने वाला है। अभी के लिए क्या है, एसी मिलान यहाँ पे स्लाइट फेवरेट्स हैं, तो मैं इनके मैक्सिमम प्लेयर पिक करूंगा स्मॉल लीग में, यानी कि छः या सात प्लेयर मैं इनके ही पिक करूंगा और अपोनेंट बोलोनिया के पिक करूंगा चार या ज़्यादा से ज़्यादा पांच प्लेयर्स। तो चार इनके डिफेंडर है कलावरिया, टोमोरी, साइमन कियार और बाला टोरे। अभी के लिए टोरे इनके सेकंड चॉइस लेफ्ट बैक है, न्यू प्लेयर हैं, कुछ ज़्यादा खास किया नहीं, लेकिन अगर आपको पॉइंट लेना है टोरे जैसे डिफेंडर पे पॉइंट ले सकते हैं। मेरी इनके डिफेंस में नंबर वन चॉइस रहेंगे कलावरिया। कलावरिया डिफेंसिव वाइज बहुत सॉलिड है और ऑफेंसिव वर्क भी करते हैं, आपको याद होगा इटली नेशनल टीम में भी खेले थे कुछ मैचेस, एक गोल एक असिस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं। तो अभी के लिए मेरी नंबर वन चॉइस इनके डिफेंस में और लो स्कोरिंग मैच में एक अच्छे वाइस कैप्टनसी ऑप्शन भी हो सकते हैं। नंबर टू चॉइस मेरी टमोरी रहेंगे, फॉर्मर चेल्सी प्लेयर, हेडर्स में अच्छे हैं, रैंडम हेडेड गोल आपको मार के दे सकते हैं। इसके अलावा ठीक ठाक टैकलिंग, इंटरसेप्शन, पासिंग के पॉइंट भी देंगे, क्लीन शीट होने में उसके पॉइंट देंगे। तो ये दोनों मेरी टॉप टू चॉइस हैं। अभी के लिए क्या है ना, मैं आपको सजेस्ट करूंगा मिनिमम इनके तीन डिफेंडर श्योरली पिक कीजिए, बिकॉज किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा, मैं मिलान को करूंगा। ऑल्दो बोलोनिया अटैकिंग वाइज अच्छा कर रही है, लेकिन मिलान का डिफेंस सॉलिड है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया। बहुत कम गोल अभी तक इन्होंने कंसीड किया है, सिर्फ सात गोल कंसीड किए हैं आठ मैचेस में, तो क्लीन शीट का डिसेंट चांस है। तो मे बी तीन डिफेंडर तो इनके श्योरली पिक कीजिए। अगर आपको लग रहा पक्का क्लीन शीट आएगी आएगी, चारों भी पिक कर सकते हैं। अभी के लिए कलाब्रिया टोमोरी मेरी टॉप टू चॉइस है। कियार और बालाटोरे में मे बी कॉल आपका है। बालाटोरे यंग प्लेयर है, थियो हर्नांडिस की गैर मौजूदगी में मौका मिल रहा, ठीक ठाक असिस्ट पोटेंशियल है, अभी तक कुछ ज़्यादा खास किया नहीं। कियार सीनियर प्लेयर है, लेकिन फैंटेसी पॉइंट उतने नहीं देते, स्टिल रैंडम हेडेड गोल मार सकते हैं। तो ये दोनों में कॉल आपका है, कलाब्रिया और टोमोरी मेरी टॉप टू चॉइस रहने वाले हैं। डिफेंसिव मिडफील्ड में बेनाशर खेलेंगे, ठीक ठाक प्लेयर है, टैकलिंग इंटरसेप्शन करते हैं, उतने ज़्यादा गोल असिस्ट के लिए नहीं जाने जाते, कंसीडर कर सकते हैं, एक ऑप्शन हो सकते हैं। लेकिन सांड्रो टोनाली मैं हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा दोस्तों, फ्यूचर है एसी मिलान का। ये प्लेयर डिफेंसिव वर्क भी करता है और बहुत ज़्यादा चांस क्रिएट करता है। Most of the corner kick लेता है टीम की, फ्री किक लेता है। इवन इन्होंने इस सीजन एक डायरेक्ट फ्री किक में गोल मारा, एक ओपन प्ले में गोल मारा, एक असिस्ट भी है। लास्ट सीजन तक ये डिफेंसिव वर्क ज़्यादा करता था, लेकिन इस सीजन ये बंदा गोल असिस्ट करने भी लगा है। तो टोनाली मैं हंड्रेड परसेंट यहाँ पे रिकमेंड करूंगा, मस्ट पिक मस्ट पिक आपके लिए रहने वाला है। अब अटैकिंग मिडफील्ड में खेलेंगे राडे क्रूनिक। ऑल्दो इनको फर्स्ट टीम में मौके नहीं मिलते, लेकिन आज इतने सारे प्लेयर एब्सेंट हैं, इस वजह से इनको चांस मिलेगा। इंप्रेस करना चाहेंगे, अभी तक कुछ ज़्यादा खास किया नहीं है तो मैं रिकमेंड तो नहीं करूंगा, लेकिन आज इनके पास गोल्डन चांस है अपने आप को इंप्रेस करने का। तो मे बी मिडफील्ड में किसी को पढ़ लेना है, क्रोनिक जैसे प्लेयर पे पढ़ ले सकते हैं अगर स्टार्ट करते हैं। केपेबल हैं लेकिन अभी तक कुछ ज़्यादा खास किया नहीं, तो पंट पिक ही होंगे, सेफ पिक तो मैं नहीं कहने वाला हूँ। अब जो साली मेकर है, ये भी एक हिट एंड मिस, बहुत इनकंसिस्टेंट प्लेयर है। एक मैच इनका अच्छा जाता है, अगले दो तीन मैचेस फ्लॉप रहते हैं और मैक्सिमम मैचेस में मैंने देखा जल्दी सब्सिट्यूट हो जाते हैं। अगर इनका दिन अच्छा नहीं हुआ, सेवेंटी मिनट से पहले पहले सब्सिट्यूट हुए हैं मैक्सिमम मैचेस में, तो ऐसे प्लेयर पर भी मैं ट्रस्ट नहीं करूंगा, सिलेक्शन भी कम है, अभी के लिए इग्नोर करते हैं। अब वही है, रिस्क लेना है, आप साली मेकर क्रोनिक जैसे प्लेयर पे पिक कर सकते हैं, लेकिन मैं पिक नहीं करने वाला। अब जो इनके लेफ्ट विंगर है राफेल लियाओ, इनको मैं श्योरली पिक करूंगा। इस सीजन का इनका जॉइंट टॉप स्कोरर है विद थ्री गोल्स, पेस है, क्वालिटी है और बॉल सर्विस अच्छी मिलेगी, फिनिश कर देगा बंदा। तो लियाओ पे मैं यहाँ पे श्योरली पिक करने वाला हूँ, बिकॉज ना रेबिच है ना ब्राहिम डियाज है, तो लियाओ के पास अच्छा खासा ऑप्शन होगा गोल असिस्ट करने का, तो लियाओ मस्ट पिक है। जिलातान इब्राहिमोविच, जिलातान इब्राहिमोविच एक लीजेंडरी प्लेयर है जो काफ़ी टाइम से फुटबॉल देख रहा, इनका नाम तो आपने श्योरली सुना होगा, क्या क्लास प्लेयर थे। ऑल्दो अब ये थर्टी नाइन से फोर्टी ईयर्स के हो गए, उतना मतलब उतनी क्वालिटी अभी भी है, लेकिन उतना ज़्यादा इनको गेम टाइम नहीं मिलता, मतलब गेम टाइम मिलता भी है तो जल्दी सब्सिट्यूट हो सकते हैं, लेकिन स्टिल ज़्लातान ऐसे प्लेयर है, इनका दिन हुआ हैट्रिक मार देंगे इस एज में भी, इतनी ज़्यादा क्वालिटी है। एक टाइम में इनका कंपैरिजन मेसी रोनाल्डो से हुआ करता था, तो ज़्लातान मैं श्योरली भी करूँगा। और मेन बात यह है, अगर ये स्टार्ट करेंगे तो ये पेनाल्टी टेकर भी यही होंगे, तो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इवन आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। लास्ट सीजन भी इन्होंने बहुत ज़्यादा गोल्स मारे एसी मिलान के लिए, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, अगर मान लीजिए सिक्सटी सिक्सटी फाइव मिनट तक अच्छे नहीं गए तो ये फ्लॉप हुए मान लीजिए, तो ये सब्सिट्यूट रहेंगे, इनके प्लेस में जीरो जैसा प्लेयर अंदर आ जाएगा। तो ये एसी मिलान की प्रोबेबल इलेवन थी। यहाँ से भी मैंने आपको लगभग सभी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में बता दिया। फिर से मस्ट पिक प्लेयर बता देता हूँ, मेरे अकॉर्डिंग डिफेंस में कलाब्रिया और टोमोरी मस्ट पिक है, टोनाली मस्ट पिक है, लियाओ मस्ट पिक है और जिलातान इब्राहिमोविच मस्ट पिक है। बाकी मैंने और ऑप्शन आपको दे दिए। फिलहाल के लिए ये इनके इस सीजन के स्टेट है सीरिया आके। अपोनेंट की बात करते हैं, उससे पहले एक चीज़ रिमाइंड दिला देता हूँ, इस मैच की फाइनल एसएल टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। इसके साथ ही यूट्यूब चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी फुटबॉल मैचेस के प्रीव्यू वीडियोस इसी यूट्यूब चैनल में मैं पोस्ट करता रहता हूँ।
अब हम बात करते हैं जो अपोनेंट है बोलोनिया की, तो इनके जो गोलकीपर है स्क्रोपुट्सी, ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, तो स्क्रोपुट्स्की को मैं श्योरली पिक करूंगा। वैसे अपोनेंट के जो गोलकीपर हैं, सेकंड चॉइस गोलकीपर हैं, वो भी ठीक ठाक ऑप्शन हो सकते हैं, फिफ्टी फिफ्टी कॉल है, लेकिन मैं यहाँ पे स्क्रोपुट्सी के साथ जाऊंगा। Three in the back Soumaoro, Binks, Theate, इसके अलावा जो इनके डिफेंसिव मिडफील्डर है गैरी मेडिल, डी सिल्वेस्ट्री और हिकी, ये जो मैंने छह प्लेयर मार्क किए, ये छह के छह प्लेयर Dream11 में डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड है। अभी के लिए मैं सजेस्ट करूंगा इन छः में एक तो श्योरली पिक कर लीजिए, आप ज़्यादा से ज़्यादा दो भी पिक कर सकते हैं, बिकॉज मैं हैवी डिफेंस मिलान का लेके जा रहा हूँ, तो मेरे पास दो ही ऑप्शन है यहाँ से पिक करने के लिए। अभी के लिए बिंग्स ने कुछ ज़्यादा खास किया नहीं, इनको इग्नोर करते हैं। मेडिल, इनकी पीक जा चुकी है, एक टाइम में बहुत टॉप क्वालिटी प्लेयर थे, लेकिन उतने ज़्यादा खास रहे नहीं, लेकिन रैंडम हेडेड गोल मार सकते हैं, स्टिल इनसे अच्छे ऑप्शन मिले, इनको इग्नोर करते हैं। सोमोरो ने भी कुछ ज़्यादा खास किया नहीं, इनको इग्नोर करते हैं। अब बचे तीन ऑप्शन, डी सिल्वेस्ट्री, हिकी और थियाटे। मेरे अकॉर्डिंग इन तीन में कोई एक या कोई दो आपको श्योरली पिक करना चाहिए। थियाटे ने इस सीजन दो रैंडम हेडेड गोल मारे हैं, तो हेडिंग एबिलिटी इनकी अच्छी है, मस्ट पिक नहीं कह रहा हूँ, ऑप्शन हो सकते हैं, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग हिकी और डी सिल्वेस्ट्री बहुत बहुत अटैकिंग फुल बैक्स हैं, विंग बैक्स हैं, जो गोल असिस्ट भी करते हैं और डिफेंसिव पॉइंट भी अच्छे खासे देते हैं। अगर आप देखिए दो गोल एक असिस्ट इस सीजन डी सिल्वेस्ट्री के हैं, दो गोल हिकी के हैं, तो मेरे अकॉर्डिंग इन दो में आप किसी एक को पिक कर सकते हैं। या थियाटे आपको लग रहा है ये मारेंगे, दो गोल दो हेडेड गोल इनके भी एक असिस्ट भी है, तो इनके साथ जा सकते हैं। लेकिन मेरी choice number one De Silvestri, then Hickey, then Theate रहेंगे। कॉल आपका है, आप पहले हिकी पिक कर सकते हैं, डी सिल्वेस्ट्री देन थियाटे। अब मुझे ये बिल्कुल नहीं पता है, तो मैच के बाद ही पता चलेगा इन तीन में कौन सा बंदा ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट दे सकता है, लेकिन केपेबल तीनों है। स्टेट मैंने दिखा दिया, कॉल आपका है, मैं पहले De Silvestri then Hickey then Theate के साथ जाऊंगा। स्वानबर्ग डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेगा, ठीक ठाक ऑप्शन है, टैकलिंग इंटरसेप्शन है, असिस्ट पोटेंशियल कभी कभी मतलब असिस्ट कर देते हैं, असिस्ट पोटेंशियल है, कंसीडर कर सकते हैं, मस्ट पिक नहीं करूँ। फॉरवर्ड में मेरे अकॉर्डिंग जो मोस्ट इनफॉर्म प्लेयर है साइड का, मूसा बैरो नाम है इन प्लेयर का, ये मस्ट पिक रहेगा। ऑलरेडी बंदा तीन गोल तीन असिस्ट कर चुका है और ये जो तीन गोल है ये लास्ट तीन मैचेस में आए, तो इन फॉर्म भी है। बैरो में अभी के लिए हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा आपको, सिलेक्शन भी बहुत ज़्यादा हाई दिख गया होगा। Even one one two two type की स्कोर लाइन में जिसमें आपको लग रहा है बोलोनिया मारेगी, आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। अटैकिंग मिडफील्ड में सोरियानो नाम का जो प्लेयर है दोस्तों, इनका सिलेक्शन भी आई है, ये भी एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहने वाले हैं। पिछले सीजन तो इन्होंने बहुत ज़्यादा गोल्स मारे थे इसी क्लब के लिए, इस सीजन गोल असिस्ट तो नहीं आया, लेकिन ट्राई कर रहे हैं, मतलब चांस क्रिएट कर रहे हैं, ऑन टारगेट ले रहे हैं, थोड़े अनलकी भी रहे हैं, लेकिन केपेबल है गोल असिस्ट करने में और कुछ कुछ कॉर्नर की फ्री किक वगैरह भी लेते हैं, तो सोरियानो अभी के लिए मैं रिकमेंड करूंगा। Marko Arnautovic former West Ham player, और ये एक दोस्तों बहुत कह लीजिए क्लिनिकल फिनिशर है, अगर इनको अच्छी क्वालिटी सर्विस मिलेगी फिनिश कर देंगे। मैंने वेस्ट हैम में देखा है, यहाँ भी अभी तक तीन गोल मार चुके हैं, वापस इटली में रिटर्न हुआ है और इस टीम के मेन पेनल्टी टेकर भी यही है। पिछले सीजन ऑर्सोलिनी करके एक प्लेयर था, वो भी पेनल्टी लेता था, लेकिन इस सीजन अभी तक दो पेनल्टी हुई है, दोनों अर्नाटोविच ने लिए, एक मिस किया, एक स्कोर किया। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, अगर हम अर्नाटोविच पिक करते हैं तो मे बी बैरो तो हम ड्रॉप नहीं करेंगे, इनकी रिसेंट फॉर्म अच्छी है। हमें राफेल लियाओ या जलातान इब्राहिमोविच में किसी एक को ड्रॉप करने का पड़ेगा, बिकॉज अर्नाटोविच भी फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है। इस वजह से अभी के लिए मैं जलातान और लियाओ को तो ड्रॉप नहीं कर रहा हूँ, अर्नाटोविच को ड्रॉप करके चल रहा हूँ। लेकिन अगर आपको लग रहा है इनका दिन है और ये ऑन पेनल्टीज है तो इनको पिक करके जलातान या राफेल लियाओ में किसी एक को ड्रॉप कर सकते हैं अपने लक के अकॉर्डिंग। तो ये बोलोनिया की प्रोबेबल इलेवन है। हाँ, एक और चीज़ कर सकते हैं, अगर आपको लग रहा है बैरो फ्लॉप होंगे, बैरो हटा के अर्नाटोविच पिक कर सकते हैं, लेकिन बैरो इन फॉर्म है। तो ये बोलोनिया की प्रोबेबल इलेवन है। यहाँ से मैंने आपको लगभग सभी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में बता दिया और ये इनके इस सीजन के सीरिया के स्टेट है। फिलहाल के लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं जा रहा हूँ एक टू वन मिलान विक्ट्री के साथ या एक one nil narrow Milan victory के साथ। ऑल्दो टू वन से बोलोनिया मिलान को हराने में केपेबल है, मिलान के most of the player injured है, बोलोनिया पूरी तरह से अपसेट कर सकती है, लेकिन वो जो टीम होगी वो जीएल में ट्राई करना है बोलोनिया फेवर वाली, स्मॉल लीग में हम मिलान को ही फेवर करेंगे। फिलहाल जो मेरी डेमो रफ टीम है, गोलकीपर मैंने बोलोनिया के लिए, इनके एक डिफेंडर डी सिल्वेस्ट्री लिए, यहाँ से मैंने इनके तीनों डिफेंडर कलाब्रिया, टोमोरी और टोरे लिया, आप इनके प्लेस में कियाल ले सकते हैं। बाकी टोनाली, लियाओ, जलातान इब्राहिमोविच और मैंने लिया मिडफील्ड में बेनाशर, इनके प्लेस में आप सेली मेकर या क्रोनिक जैसे प्लेयर्स पे पॉइंट ले सकते हैं। यहाँ मैंने लिया रूबेन सोरियानो और बैरो। अगर आपको लग रहा है लियाओ, जलातान, बैरो में कोई एक फ्लॉप जाएगा, उनके प्लेस में आप अर्नाटोविच पिक कर सकते हैं। कैप्टनसी मैं जलातान को दे रहा हूँ, मैं ट्रस्ट कर रहा हूँ इस लीजेंडरी फुटबॉलर में। आपका कॉल है, आप लियाओ को दे सकते हैं, आप बैरो को दे सकते हैं, कॉल आपका है, मैं जलातान को दे रहा हूँ। वाइस कैप्टन अभी मेरा अनडिसाइडेड है, वैसे लियाओ और बैरो दोनों अच्छे वाइस कैप्टनसी ऑप्शन हो सकते हैं, डिफेंस से कलाब्रिया है। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी Telegram Channel में मैं अपडेट कर दूंगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर ज्वाइन कर लीजिए।